नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel our family guru में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको ऐसा उपाय बताने वाला हूं जिसे करने के बाद आपके घर या ऑफिस के कर्मचारी काम छोड़कर नहीं जाएंगे और लंबे समय तक टिके रहेंगे। और आप अपने इसी प्रकार और किसी समस्या का समाधान या उपाय जानना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं जल्द से जल्द कोशिश करूंगा कि उस विषय पर वीडियो बना सकूं। अब आते हैं अपने विषय पर, जो है कर्मचारियों को लंबे समय तक ऑफिस या फैक्ट्री में टिके रहने का सरल उपाय। पहला उपाय, हर मंगलवार को मीठी बूंदी का प्रसाद लेकर के हनुमान जी की मंदिर में चढ़ाकर उस प्रसाद को छोटे बच्चों में, विशेषकर लड़कियों में बांट देना है। ऐसा आपको लगातार आठ मंगलवार को करना है और आप पाएंगे कि कर्मचारी सकुशल और स्थिर हैं। अब जानते हैं दूसरा उपाय। अगर आपकी कुंडली में शनि का दोष या शनि कमजोर है तब भी आप पाएंगे कि आपके ऑफिस या अन्य व्यावसायिक स्थानों में कर्मचारी नहीं टिकते या उनका आपसी तालमेल ठीक नहीं रहता होगा। तो इसका उपाय है, एक छोटा सा मिट्टी का ढक्कन लेना है, उसके अंदर थोड़ी सी काली तिल डालनी है, उसके बाद उसमें सात चुटकी हल्दी डालनी है, फिर माचिस की तिल्ली से थोड़ा सा काजल निकालकर मिट्टी के ढक्कन में लगा देना है। उसके बाद बीच की अंगुली जो मध्यमा अंगुली है उससे आठ बार टच करना है, ढक्कन के अंदर स्पर्श करना है, क्योंकि मध्यमा अंगुली शनि की अंगुली होती है और कर्मचारी को शनि शो करता है। फिर सात बार दुर्वा मतलब दूब घास से एंटी क्लॉकवाइज ढक्कन के ऊपर से घुमाना है।
उसके बाद चुपचाप घर के बाहर किसी पेड़ के नीचे रख देना है। उसके अंदर कपूर डालकर माचिस से उसे जला देना है। उसके बाद चुपचाप घर आ जाना है। यह उपाय किसी भी दिन कर सकते हैं, हफ्ते में दो बार करना है। जब तक आपको फायदा ना हो तब तक आपको यह उपाय करना है। तीसरा उपाय, आप रास्ते में पड़ी हुई कोई कील ले। यह दिन शनिवार का हो तो और अधिक उत्तम है। इसे गाय के मूत्र से धो लेना है। जिस जगह पर कर्मचारी छोड़कर ज़्यादा जाते हैं वहां पर इस कील को गाड़ दे। इसके फलस्वरूप कर्मचारी स्थिर हो जाएंगे। इस बात पर भी ध्यान रखें कि आपका कर्मचारी काम करते समय उनका मुख पूरब या उत्तर की तरफ रहे। ऐसा करने से भी कर्मचारी अधिक लंबे समय तक टिके रहते हैं। आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अन्य विषय के साथ। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।